Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। आखिर कहां गई लोगों की इंसानियत? इस प्रोग्राम की शुरुआत इस सवाल से करना आज बेहद जरूरी हो जाता है, क्योंकि घरों में बैठकर जब भी हम महिलाओं के खिलाफ अपराध की तस्वीरें देखते हैं तो यही लगता है काश हम होते तो अपराध होने से रोक लेते। लेकिन अब लोगों के पास वो मौका था, पर किसी ने रोका तक नहीं। एक दो ना जाने कितने लोग वहां से गुजरे, पर क्या किसी में ये हिम्मत नहीं हुई कि वो हैवानियत को रोक सके, उस हैवान को रोक सके। लड़की पर चाकुओं से ताबड़तोड़ वार होता रहा, लड़की रोती रही, लेकिन सबने देखकर अनदेखा करना ही शायद मुनासिब समझा। लेकिन अब ये रिपोर्ट देखिए।
दिल्ली में दिल दहला देने वाली हैवानियत, कातिल करता रहा वार, मासूम हुई शिकार, चाकू से कई बार दरिंदगी की हद पार, वो मारता रहा, लोग तमाशा देखते रहे, पत्थर से अटैक, टूटती रही सांसें, जब दम तोड़ रही इंसानों की इंसानियत। कितना अच्छा लगता है ना जब दीवारों और किताबों में लिखता दिखता है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। एक कुल को रोशन करेगा बेटा तो दो दो कुलों की रोशनी बनेंगी बेटियां। ये सब सुनकर वाकई लगता है कि हाँ, अब बच्चियां, महिलाएं कंधे से कंधे मिलाकर चलती हैं और उनके खिलाफ अपराध कम हो रहे हैं। फिर कुछ ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं। चाकुओं से होते रहे वार, मासूम लगाती रही मदद की गुहार, नहीं पसीजा हत्यारे का दिल, चाकुओं के बाद पत्थर से किया अटैक। लड़की ने भी हिम्मत नहीं हारी, वो चाकुओं के छह सात वार झेलती रही, लड़ती रही जान के लिए। शरीर में हरकत तक दिख रही थी, लेकिन कुछ ही सेकंड में लड़की लाश बन चुकी थी। उस हैवान के सिर पर मानो खून सवार था। वो दनादन चाकुओं से वार करता रहा और वीडियो को गौर से देखिए, हर एक गुजरते आदमी के साथ हमारी इंसानियत मरती है। हमारी कौम मुर्दा बनकर रह गई। जब उसके सामने लड़की पर वार होता रहा, न किसी ने रोका, न रोकने की कोशिश की। वीडियो में दिख रहा है कि लड़की का शरीर तक उछल गया और आखिरकार एक बेटी ने फिर दम तोड़ दिया। वीडियो में महज एक लड़की की मौत नहीं, पूरी दिल्ली की मौत हुई है।
दिल्ली के शाहबाद डेयरी इलाके की गली में एक 16 साल की साक्षी को मौत की नींद सुला दी गई। मौत की नींद सुलाने का आरोप साहिल नामक युवक पर लगा हुआ है। फिलहाल इस घटना के बाद से आरोपी साहिल मौके से फरार है, जिसको लेकर delhi police उसकी गिरफ्तारी के प्रयास में जुटी हुई है, लेकिन साहिल पुलिस की गिरफ्त से दूर है।
इस मामले में बड़ी बात यह है कि जिस गली में साहिल साक्षी को मौत की नींद सुला रहा है, उस गली में लोग भी आते जाते दिख रहे हैं। इसी दौरान साहिल साक्षी पर चाकू से वार करता हुआ भी दिख रहा है, लेकिन उस गली से गुजर रहे लोगों ने साक्षी को बचाने की कोशिश तक नहीं की। साक्षी को साहिल तब तक चाकू से गोदता रहा जब तक उसकी मौत नहीं हो गई। इतने से भी साहिल का मन नहीं भरा तो उसने एक बड़ा सा पत्थर उठाया और साक्षी के सिर पर कई वार कर उसका सर भी कूच दिया। फिलहाल इस मामले की जानकारी जैसे ही पुलिस को लगी तो पुलिस ने मौके पर पहुंचकर उस साक्षी के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। इस दौरान पुलिस का कहना है कि साक्षी पर चाकू से कितने वार किए गए हैं, इसका खुलासा पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आएगा। फिलहाल जिस तरह से ये हत्या को अंजाम दिया गया, उसमें पुलिस का कहना है कि साहिल का उस साक्षी के साथ पहले से रिलेशन था और दोनों के बीच किसी बातचीत को लेकर मनमुटाव भी चल रहा था। इसी मनमुटाव के बीच साहिल ने साक्षी की हत्या करने की योजना भी बना ली थी, जिसको लेकर साहिल ने साक्षी को रास्ते में रोका और उसको मौत की नींद सुला दी। फिलहाल बड़ी बात यह है कि सकरी गली से साहिल लोगों के बीच उस साक्षी की हत्या करके फरार हो गया और किसी ने उसको रोकने तक की कोशिश नहीं की।
कौन था साक्षी का कातिल साहिल? पेशे से मैकेनिक है 20 साल का साहिल। एक दूसरे को जानते थे साहिल साक्षी। पुलिस के मुताबिक दोनों में रिश्ते थे। ये पूरी कहानी दिल्ली में रोहिणी के शाहबाद डेयरी इलाके की है, जहाँ हमले का शिकार हुई नाबालिग लड़की का नाम साक्षी था। हत्यारे ने साक्षी पर 20 बार चाकू से वार किया। उसके बाद भी उसका शैतानी दिमाग शांत नहीं हुआ। फिर उस हत्यारे का एक और शैतानी चेहरा सामने आया, जहाँ बाद में उसने साक्षी को पत्थर से भी कुचल दिया और वो मंजर ऐसा था कि खौफ भी कांप जाए। 16 साल की साक्षी का सरेराम मर्डर हो जाता है और दिल्ली देखती रहती है। आरोपी का नाम साहिल है। पुलिस ने आरोपी को ढूंढ लिया है, पर वीडियो में दिख रहे इन 10 लोगों को रात में नींद कैसी आई होगी? माफ करना साक्षी, हमारी इंसानियत मर चुकी है। साक्षी के साथ वहाँ मौजूद उन 10 लोगों की भी इंसानियत मर गई थी। जिस गली में यह सनकी साहिल चाकू मार रहा था, वहाँ करीब 5 से 6 लोग और 3 से 4 महिलाएँ दिखाई दे रही थी।
लेकिन किसी ने उस हमलावर को रोकने की जहमत नहीं उठाई। एक शख्स ने चाकूबाज को रोकने की कोशिश भी की, लेकिन बाद में वो भी भाग गया। एक बार फिर से नाबालिग की हत्या का ये शर्मनाक वीडियो देख लीजिए। इस बार उन लोगों को देखिए जो पास से गुजर रहे होते हैं। ऐसे लोग मिले तो इन्हें मुर्दा कह दीजिएगा। लड़के को अगर दो लोग पकड़ लेते तो शायद साक्षी की जान बच जाती। आज दिल्ली पर सवाल उठना भी लाजमी है। यह पहला मामला नहीं है। आज से पहले भी दिल्ली कई बार शर्मसार हुई है। जब शर्मसार हुई दिल्ली, 16 दिसंबर 2012, चलती बस में दुष्कर्म, लड़ती रही जंग लेकिन हार गई निर्भया। 18 मई 2022, श्रद्धा की हत्या कर शव को टुकड़ों को जंगल में फेंका। 1 जनवरी 2023, कंझावाला कांड, अंजलि चिल्लाती रही, कार वाले उसे घसीटते रहे, अंजलि की दर्दनाक मौत। 10 फरवरी 2023, साहिल गहलोत ने निक्की की हत्या कर शव को फ्रीजर में छुपाया। 28 मई 2023, साहिल ने 16 साल की लड़की को चाकू से गोद कर हत्या कर दी। दिल्ली में यूँ तो कहते हैं कि विकास की बहार है, लेकिन दूसरी तरफ दिल्ली में महिलाओं और बच्चियों की सुरक्षा पर सवाल है। हाल ही में हुई घटना पर सीएम केजरीवाल ने भी ट्वीट किया। दिल्ली में खुलेआम एक नाबालिग बच्ची की बेरहमी से हत्या कर दी जाती है। यह बेहद दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। अपराधी बेखौफ हो गए हैं, पुलिस का कोई डर ही नहीं है। एलजी साहब, कानून व्यवस्था आपकी जिम्मेदारी है, कुछ कीजिए। दिल्ली के लोगों की सुरक्षा सबसे महत्वपूर्ण है।
महिला सुरक्षा को लेकर जिस तरीके से लगातार सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि दिल्ली की घटना जिस तरीके से लोगों के बीच सुर्खियों का विषय बनी हुई है, क्योंकि दिल्ली में एक 16 साल की किशोरी की चाकुओं से गोद कर हत्या कर दी गई। उस हत्या के बाद फिलहाल आरोपी को तो गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन इस मामले में आखिर महिलाओं की क्या कुछ राय है, उस राय को जानने के लिए प्राइम टीवी लोगों के बीच पहुँची है। तो यहाँ पर जिस तरीके से ये डॉक्टर हैं, हम इनसे भी थोड़ा सा जानेंगे कि आखिर जिस तरीके से हत्याएँ हो रही हैं तो इन हत्याओं को आप किस नज़रिए से देख रही हैं?
ये हमारी समाज में एक कुप्रथा सी चलने लगी है कि रोज़ हमको ये सुनने को आता है कि वहाँ किशोरी की हत्या हो गई या उसका बलात्कार हो गया। तो इन घटना के लिए पहले हमको अपनी कम्युनिटी को भी अवेयर करना चाहिए। पहला रोल घर से आता है कि माँ बाप को अपने बच्चों को इस तरह का संस्कार देना है कि जो भी लड़की है वो उसकी बहन है या उसको हमको किस नज़रों से देखना है। दूसरा, जो जितने भी इंतज़ाम किए गए हैं उनका भय अपराधियों को नहीं होता है। यदि उनको सज़ा का डर होगा तो वो इन अपराधों से को करने से डरेंगे। उनको पता है कि हमको कुछ नहीं होना है, आज पकड़े जाएँगे कल छूट जाएँगे या हमारी जमानत हो जाएगी। तो वो डर उनके अंदर नहीं है, उसके कारण वो अपराध की ये प्रवृत्तियाँ हमारे समाज में धीरे धीरे बढ़ती जा रही हैं।
अंजू जी, हम ये जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से जो महिलाओं के प्रति अपराध बढ़ रहा है, तो कहाँ कैसे क्या कुछ चूक रही है, जो सुरक्षा की बात की जा रही है उसमें चूक नजर आ रही नहीं आ रही?
सुरक्षा की बातें तो बहुत की जाती है कि जगह जगह सीसीटीवी कैमरे लगेंगे या पुलिस रहेगी। अभी आप देखिए एंटी वो जो था रोमियो, उस समय तो थोड़ा ये जो थी पुलिस सक्रिय हुई थी, उसके बाद जो भी अभियान थे उसमें हमें कोई नया कुछ परिवर्तन नज़र नहीं आया। वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो एक महिलाओं के लिए एंजल बनाया जाएगा सुरक्षा के लिए, पर सोच तो बहुत अच्छी थी पर उसको अमली जामा नहीं पूरी तरह पहनाया गया। हम अगर कुछ सोचते हैं और वो चीज़ पूरी तरह से समाज में आनी चाहिए, केवल सोचना या प्लानिंग करना ही नहीं ज़रूरी है, उसके साथ साथ उसका क्रियान्वयन होना भी बहुत ज़रूरी होता है, जो कि हो नहीं पा रहा है ठीक से। योजनाएँ अच्छी हैं और उनको अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट करना भी हमारा और सरकार दोनों का बराबर उसमें उत्तरदायित्व बनता है कि हम लोग भी उस पर ध्यान दें, अपने परिवार का, अपनी बेटियों के प्रति, अपने बच्चों को इस तरह से शिक्षित करें कि ये आपराधिक घटना ना हो और समाज एक अच्छी संरचना के रूप में हम लोग के सामने आए।
आ, तो जैसा कि अभी अंजू जी ने बताया, यहाँ पर हम थोड़ा तस्वीर दिखाएंगे, दो बच्चियाँ भी हैं क्योंकि स्टूडेंट हैं, क्योंकि स्टूडेंट लाइफ में जिस तरीके से ये जो घटना सामने आई है वो भी लगभग इसी उम्र के बीच की है, तो हम इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। पहले तो हम इनका नाम जानेंगे कि आपका नाम क्या है।
वैष्णवी।
वैष्णवी जी, जिस तरीके से जो छात्राओं की हत्या की बात आ रही है, अभी दिल्ली की जो घटना आई, तो इसको लेकर के आप किस तरीके से देख रही हैं?
देखिए, जिस तरीके से सरकार को इस इन सारी चीज़ों के लिए अलर्ट होना चाहिए, उस तरीके से वो अलर्ट नहीं हो रही है। ऐसे बहुत सारे अभियान तो चलाए जाते हैं, लेकिन वो बहुत अच्छे तरीके से कार्य नहीं कर पाते हैं। कुछ टाइम तक तो सक्रियता रहती है, लेकिन फिर वो बंद हो जाती है। मेरे हिसाब से गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा ही अलर्टनेस दिखानी चाहिए, कुछ ऐसे स्ट्रिक्ट रूल्स बनाने चाहिए जिनका जो आजकल लोग दहशत करते हैं उनको इसका डर बने, जिससे कि ये लोग अपराध कम करेंगे। सबको ये देखना चाहिए कि अगर एक थिंकिंग होनी चाहिए, हमारे इंडियन पेरेंट्स को भी सभी को सिखाना चाहिए कि अगर हम किसी की बहन के साथ ये कर रहे हैं तो कल मेरी भी बहन के साथ ऐसा हो सकता है। ये अगर मेंटालिटी किसी भी इंसान के अंदर आ गई तो मेरे हिसाब से चीज़ें खुद की इंसानियत के ही द्वारा वो कम कर देंगे करना।
वैष्णवी जी, सवाल ये है कि जो अपराध बढ़ रहा है महिलाओं के प्रति ज़्यादा, उसको किस तरीके से देख रहे हैं?
हम्म।
क्या उस अपराध में कमी दिख रही है या इसको लेकर के कुछ सरकार को नए कदम उठाने चाहिए?
मेरे हिसाब से कमी तो बहुत ही ज़्यादा दिख रही है। अगर सरकार ने जो भी चीज़ें कम करी हैं, अगर उसका अच्छे से रिज़ल्ट निकला होता तो चीज़ें डिक्रीज़ होती, ना कि इंक्रीज़ होती। इंक्रीज़मेंट बढ़ती ही जा रही हैं। हमें रोज़मर्रा में हर दिन पेपर में ये न्यूज़ेज़ मिलती हैं कि आज इस स्टेट में किसी लड़की के साथ हुआ या दूसरे स्टेट में हुआ। नॉर्मली पर्टिकुलर जो मर्डर केसेस हो गए या रेप केसेस हो गए, डेली की लाइफ में वो इंक्रीज़ करते जा रहे हैं, डिक्रीज़ नहीं कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट को कुछ ऐसे रूल्स बनाने चाहिए जिनसे ये डिक्रीज़ हों।
जैसे घटनाएं बढ़ रही हैं, इसको नज़रिए को किस तरीके से देख रही हैं, जिस तरीके से महिलाओं के प्रति और बच्चियों के प्रति अपराध बढ़ रहा है?
अपराध बढ़ तो रहा है और इसको रोकने के लिए कुछ ना कुछ सरकार को करना चाहिए।
और इससे बेहतर कानून बनाना चाहिए जिससे लोगों के अंदर डर कायम हो।
सरकार तो दावे बहुत करती है कि हम महिलाओं के प्रति काम कर रहे हैं, पुलिस जो जो महिला पुलिस है उनको उतार रहे हैं, लेकिन क्या लगता है महिला अपराध पे कमी आ रही है?
पर दिखता नहीं है। नहीं, कोई कमी नहीं आ रही और बढ़ ही रहा है अपराध। अभी देखिए फैज़ाबाद में ही हुआ है लड़की के साथ, आ, स्कूल में ही हुआ है, कुछ तो उसके साथ ऐसा हुआ है जिसके साथ वो ऊपर छत से गिरी, ऐसा क्या हुआ उसके साथ? तो स्कूल में भी नहीं सुरक्षित है बच्चा।
अच्छा, क्योंकि मेन बात है कि जिस तरीके से दिल्ली की घटना काफ़ी लोगों के बीच सुर्खियों का विषय है। एक 16 साल की बच्ची की बीच सड़क पे चाकू से गोद कर हत्या कर दी जाती है और आरोपी फरार हो जाता है और उसके बाद तीन दिन बाद उसकी गिरफ्तारी हो पाती है।
जी।
इस घटना को लेकर के किस तरीके से देख रही हैं?
पुलिस चाहती तो हमें तो लगता है हर कोने पे हर जगह सीसीटीवी कैमरे लगे होते हैं। अगर पुलिस चाहे, अगर उतनी ही उससे अच्छे से काम करे तो बहुत अच्छे से अपराधी दो दिन क्या एक दिन में उसी दिन भी पकड़ा जा सकता है। पर पुलिस भी या शासन व्यवस्था अच्छी ना होने की वजह से ये सब हो रहा है।
तो आप मानते हैं कि जो चूक है वो पुलिस की लापरवाहियाँ भी पूरी तरीके से हैं?
हाँ जी हाँ, पुलिस की भी लापरवाही हो रही है और बड़े-बड़े आला अधिकारी भी इसमें इन्वॉल्व रहते हैं।
ये वीडियो फिर से मुर्दा बनेगा, फिर से महिलाओं की सुरक्षा के वादे और दावे किए जाएँगे। कुछ दिन फिर से बेटियों को कहा जाएगा आप सुरक्षित हैं। लेकिन जरा उस परिवार का हाल सोचिए जिसने अपनी बच्ची को खोया है। वही बेटी जिसके कई ख्वाब होंगे, एक आम बच्चे की तरह उसके भी अपने सपने होंगे, लेकिन अब उसी परिवार ने अपनी फूल सी बच्ची को खो दिया। और इस हत्याकांड ने सवाल खड़ा किया है कि जो लोग गुजर रहे थे उनमें से सबने घटना को दरकिनार किया और आगे बढ़ गए। अपनी जान बचाकर भागना तो ठीक था, लेकिन एक बच्ची की जान बचाने के लिए कम से कम हमलावर पर पत्थर तो फेंका होता। सीसीटीवी फुटेज से साफ है कि पास में कुछ पत्थर रखे हुए थे। अगर पांच सात लोग पत्थर से मारने भी लगते तो वह हत्यारा रुक जाता और उसे पकड़ा जा सकता था।
प्यार, प्यार का इतना खतरनाक अंजाम। ये घटना दिल्ली के शाहबाद डेयरी की है। इस इलाके में प्यार का इतना खतरनाक अंजाम हुआ कि साक्षी को चाकुओं से गोदकर मौत की नींद सुलाना पड़ गया। साहिल और साक्षी दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। इस प्यार के दौरान दोनों के बीच मनमुटाव हुआ और साहिल ने उसकी हत्या करने का प्लान भी बना लिया और इस प्लान को उस वक्त अंजाम दे डाला जब साक्षी अपने मित्र के बेटे के बर्थडे पार्टी में शामिल होने जा रही थी।
साक्षी की उम्र लगभग 16 साल, जिसको इतने बार चाकू से गोदा गया कि उसकी मौत हो गई। इस दौरान साहिल ने उसके सिर पर पत्थर से वार भी किए। लेकिन बड़ी बात यह रही कि इस घटना के दौरान आसपास से लोग भी गुजरते हुए दिख रहे थे, लेकिन किसी ने भी उस 16 साल की साक्षी को बचाने की कोशिश तक नहीं की। अगर किसी ने भी एक कदम बढ़ाया होता तो साक्षी आज जीवित होती। फिलहाल साहिल ने अपनी मोहब्बत का अंत इतना खतरनाक किया और उसके बाद फरार हो गया। फिलहाल पुलिस उस आरोपी साहिल की गिरफ्तारी करने का दावा कर रही है, लेकिन गिरफ्तारी नहीं कर पाई है। पुलिस कह रही है कि शनिवार की देर शाम को साक्षी जब बर्थडे पार्टी में शामिल होने जा रही थी, उसी दौरान साहिल ने उसको मौत की नींद सुलाई थी। लेकिन बड़ी बात, शनिवार से आज सोमवार हो गया, लेकिन आरोपी पुलिस की गिरफ्त से अब तक दूर है। देखना होगा कि आखिर जिस तरीके से साक्षी की हत्या कर साहिल फरार हुआ है, तो पुलिस उसकी गिरफ्तारी कब तक कर पाएगी और इसका खुलासा क्या करती है, क्योंकि पुलिस ने जिस तरह से दावा किया है कि साहिल और साक्षी दोनों रिलेशनशिप में थे और दोनों की मित्रता भी थी, लेकिन मनमुटाव के बाद साहिल ने उसकी हत्या करने का प्लान बनाया और उसको मौत की नींद भी सुला दी। लेकिन इस घटना से एक बात साफ हो गई कि लोगों के अंदर से इंसानियत मर गई है, क्योंकि ये घटना उसकी गवाही दे रही है कि लोगों के बीच एक किशोरी की हत्या कर दी जाती है और लोग उसकी मदद के लिए बढ़ते तक नहीं, केवल नज़ारा देखते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट विजय कुमार के साथ मोहम्मद कलीम, prime TV, lucknow.
ये मामला महज एक हत्याकांड या वारदात नहीं, बल्कि पूरे समाज पर एक सवाल है कि आखिर क्यों समाज में महिलाओं की सुरक्षा के लिए कोई भी नहीं आगे आता है। ये साक्षी पर वार नहीं, समाज पर वार है। जो करते महिलाओं की सम्मान की बात है, लेकिन जब मौका आया बचाने का तो भाग जाना ही शायद सबको सही लगा, या डट कर उस बच्ची को बचाना हमारी जिम्मेदारी है, ये सब भूल गए। अगर पुलिस नहीं या सरकार नहीं कर रही बेटियों की सुरक्षा तो क्या समाज भी उससे मुंह मोड़ लेगा? शायद साक्षी जिंदा होगी अगर आज वो हमारे बीच होती, लेकिन उस हैवान साहिल ने के साथ ही जो समाज ने किया वो भी कहीं ना कहीं गलत था और हमारा समाज भी कहीं ना कहीं अब कातिल कहलाएगा।
जाने से पहले मेरी इस बात पर गौर जरूर करिएगा और इस बात को एक बार फिर से सोचिएगा जरूर कि शायद इस पूरे हत्याकांड को रोका जा सकता था, साक्षी को बचाया जा सकता था, लेकिन कहीं ना कहीं समाज का कोई भी एक व्यक्ति आगे नहीं आया। वहां से कई लोग गुजरते रहे, लेकिन किसी ने साक्षी को बचाने तक की कोशिश नहीं की, जो कि हमारे समाज पर एक बड़ा सवाल है। हैवानियत और पत्थर दिल दिल्ली। हमारे इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा प्राइम टीवी के साथ।
कुछ भाव पुष्प।